सरयू नदी का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर होने से माझा वासियों के सामने खड़ा हुआ चारे का संकट। आपको बता दें कि दुबौलिया विकासखंड के अंतर्गत बंधे के दक्षिण बसे गांव के लोगों को अब सरयू नदी का जलस्तर बढ़ने के बाद पशुओं के चारे का संकट खड़ा हो गया है। तस्वीरों के माध्यम से आप देख पा रहे हैं कि जहां पर नाव के माध्यम से यहाँ के किसान अपने पशुओं को चारा लेकर आ रहे हैं। वहीं किसानों ने बताया है कि नदी का जलस्तर तेजी के साथ बढ़ रहा है, जिससे पूरे माझा इलाके में बाढ़ का पानी फैल गया है और पशुओं के चारे के लिए संकट खड़ा हो गया है। इस संकट से निपटने के लिए वहां के ग्रामीण नाव के माध्यम से पहुंचकर अपने पशुओं की चारा की व्यवस्था करने में जुटे हुए हैं। लोगों ने बताया है कि नदी का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर बह रहा है, जिसके चलते किसानों को काफ़ी समस्याएं हो रही हैं। अगर नदी का जलस्तर ऐसे ही बढ़ता रहा तो जल्द माझा क्षेत्र में बसे गांव में पानी घुसने लगेगा और लोगों के सामने संकट खड़ा हो सकता है।
इस समय नदी का जलस्तर बढ़ गया तो आप लोग कैसे आ जा रहे हैं?
भैया हल्के पानी आ रहे हैं दो किलोमीटर से। कोई व्यवस्था नहीं ना का सुविधा भी नहीं है।
प्रशासन की तरफ से कोई नाव लगाई गई है कि नहीं अभी?
अभी तो नहीं लगाई गई है।
कैसे आप लोग आ जा रहे हैं?
हल्के आ रहे हैं देखो सामने है।
क्या नाम है आपका?
बीरू
कहाँ घर पड़ेगा?
सुविका बाबू।